अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. I hope जी आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। सुबह बखैर सुबह हो चुकी है और यहाँ पे बन रही है मेरी चाय। और आजकल जो हमारी रूटीन ये चल रही है कि हम लोग जो है वो नाइन ओ क्लॉक पे उठ जाते हैं, बच्चे भी जो सभी हैं वो उठ जाते हैं नाइन ओ क्लॉक पे और हस्बैंड मेरे हैं वो भी नाइन ओ क्लॉक उठते हैं। तो मेरी बेटी की जो क्लासेस हैं वो नाइन थर्टी पे जो है वो स्टार्ट हो जाती हैं, दोबारा से ऑनलाइन हो गया है। आप लोग मेरे से पूछ रहे थे, स्टोरीज़ मैं लगाती रहती हूँ इंस्टाग्राम पे, तो इंस्टाग्राम जो है ये नाम भी नीचे मेंशन हुआ हुआ है, अगर आपने मुझे फॉलो नहीं किया तो कर लें। तो खैर जी ऑनलाइन हो गया है दोबारा से स्कूल, तो मेरी बेटी की क्लास भी स्टार्ट होनी है और हस्बैंड ने भी जो है वो नाइन थर्टी तक चले जाना है। तो बस अभी हम मैं बना रही हूँ नाश्ता और साथ ही साथ मैंने सोचा कि मैं व्लॉग भी जो है वो बनाना शुरू कर दूँ। अच्छा, आज जो मैंने आप लोगों के साथ एक ना बात डिस्कस करनी है, वो काफ़ी लोग जो है वो मुझसे पूछ भी रहे थे कि मेरी काफ़ी फ्रेंड्स हैं, उन्होंने muscat आना है और वो आके मुझे ना मैसेज करती हैं और वो पूछती हैं कि भाई टोटली लाइफ वहाँ पे चेंज होती है, जैसे आपने अकेले ही रहना है तो क्या फीलिंग होती है, मतलब दिल लग जाता है कि आपका नहीं लगता। तो अभी रिसेंटली आपको पता है कि हम लोग जो है वो Pakistan से आए हैं, तो अभी बहुत राइट टाइम है कि मैं आप लोगों को अपनी फीलिंग्स बता सकूँ कि Pakistan से आने के बाद हमारी क्या फीलिंग होती है, और ये भी बताऊंगी कि किस तरह से आपने एडजस्ट करना है और किस तरह से आप दोबारा जो है वो अपनी बैक टू रूटीन में आ जाते हैं और यहाँ पे जो है वो एडजस्ट कर जाते हैं। तो फ़िलहाल जो है यहाँ पे मेरी बेटी की जो है वो क्लासेस स्टार्ट होने वाली थी, तो मैंने सोचा जी लैपटॉप में ऑन कर दूँ और बच्चों की मैंने स्टडीज़ कल को कराई थी और बुक्स यहाँ पे ये पड़ी हुई हैं। अच्छा, इस दफ़ा क्या था कि हम लोग तीन साल बाद Pakistan गए थे, तो वहाँ जाके जो है वो जाहिर सी बात है रिलेटिव से मिलना, सबके साथ जो है वो हंसी मजाक, फिर शादियाँ थी वहाँ पे और एक दूसरे के साथ जो है ना काफ़ी ज़्यादा जो है हमने टाइम स्पेंड किया। तो आके जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है मुझे भी फील हो रहा था और बच्चों को भी, क्योंकि बच्चे भी माशाल्लाह बड़े हो गए हैं, तो उनके कज़न्स थे वहाँ पे, उनके साथ काफ़ी ज़्यादा इन्होंने जो है वो आ, खेला और उनके साथ बातचीत की, बहुत ज़्यादा मज़ा आया। बच्चों को भी बहुत मज़ा आया और हमें भी बहुत ज़्यादा मज़ा आया। फिर हमारी आउटिंग भी काफ़ी रही, बाहर आना जाना, रिलेटिव्स के घरों में आना, फिर शादियाँ जो मैंने आपको बताया वो हमने वहाँ पे अटेंड की। तो इस तरह के माहौल से जब हम लोग वापस आए हैं तो ऐसे बिल्कुल लिटरली ऐसे ही फीलिंग आ रही थी जैसे हमें किसी ने घर में बंद कर दिया है, क्योंकि हस्बैंड हमें ड्रॉप करके तो वो तो अपने काम पे चले गए थे, तो हम लोग जो है वो घर में थे और बिल्कुल मतलब डेली की रूटीन यही है कि उन्होंने काम पे जाना है, हमने पीछे से घर होना है। और अभी जो है वो क्लासेस भी जो है वो ऑनलाइन चल रही हैं, तो बच्चे भी घर थे और मैं भी घर थी और बिल्कुल एक रूटीन से ना आप लोग जैसे हमारी रूटीन वहाँ पर थी, यहाँ आके टोटली जो है वो चेंज करनी पड़ी। तो मुझे भी काफ़ी ज़्यादा फील हुआ और बच्चों को भी काफ़ी ज़्यादा फील हुआ।
लेकिन क्या है कि रहना हमने यहाँ पे है, तो अगर मैं ही जो हूँ इतना ज़्यादा मतलब फ़ील करूँगी तो बच्चे तो और ही ज़्यादा डिप्रेस हो जाएंगे। तो बस हमने भी क्या किया कि अपने आप को बिज़ी रखने की कोशिश की। और यही मेरी भी टिप आप लोगों के लिए जो मेरे से पूछती हैं ना, आप लोग मेरे से पूछ रहे होते हैं कि भाई हम लोग वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ जाके अगर दिल ना लगा तो क्या होगा। भाई आपको दिल लगाना पड़ता है, दिल खुद से नहीं लगता। यहाँ पर जो लाइफ है वो टोटली चेंज है। जैसे आप लोग अलग अलग अपने, अभी तो कोरोना की वजह से बिल्कुल ही जो है ना इंसान जो है वो कट ऑफ होके रह गया है, लोगों के घरों में आना जाना जो है वो काफ़ी कम हो गया है। तो अभी इस तरह के हालात में अगर आप आते हैं तो आपने अपने आप को जो है वो ख़ुद से दिल लगाना है। अपने घर में आप अपने घर की सेटिंग करें, उसको क्लीनिंग करें। जैसे मैं भी आप लोग देखते रहते हैं साफ़ सफाई करती रहती हूँ बच्चों के साथ। अच्छा, यहाँ पे एक प्लस पॉइंट जो मुझे लगता है कि यहाँ पे हम लोग ना बच्चों को बहुत ज़्यादा टाइम दे सकते हैं, क्योंकि और कुछ करने को होता नहीं है, बच्चे ही होते हैं। तो बच्चों के साथ बातें करें, उनके साथ गेम्स खेलें। तो इसी तरह से जो मैंने भी है वो सारा टाइम जो है वो स्पेंड किया स्टार्ट में आके। अच्छा, कुछ ना बच्चों को भी काफ़ी ज़्यादा फील हो रहा था, तो आयान अबीहा को ना रोना भी वैसे ही ना छोटी छोटी बातों पे रोना आ रहा था, तो मुझे समझ आ रही थी कि किस वजह से आ रहा है कि वो लोग Pakistan को काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हैं। लेकिन मैंने उनको इतना ज़्यादा जो है वो इस चीज़ का नहीं करवाया कि आप इस वजह से तंग हो रहे हैं। मैंने उनका जो है वो माइंड चेंज करने की कोशिश की, उनको बिज़ी रखा, उनको एक्टिविटीज़ दी। मतलब बच्चों ने जो कहा कि हमने जो चीज़ खेलनी है, जिस तरह से काम करना है, मैंने उनको करने दिया। और बहुत सारे मेरे काम थे, जैसे वो हमने काफ़ी शॉपिंग की थी Pakistan से, तो बैग्स अनपैक करने थे, तो बच्चों को मैंने ना अपने साथ काफ़ी ज़्यादा जो है वो अपने कामों में बिज़ी रखा। और इसी तरह से हमने घर को भी सारा जो है वो दोबारा से ऑर्गेनाइज़ किया। ऑब्वियसली जब हम लोग जाते हैं तो क्या होता है कि घर जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो उलट पुलट हो जाता है और वापस आके दोबारा से रूटीन में सेट करना तो काफ़ी ज़्यादा वो टाइम भी लग जाता है। तो ये सारा टाइम जो है जो जिसमें मैं काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस हो रही थी, बहुत ज़्यादा सैड हो रही थी, तो मैंने अपने घर को टाइम दिया, अपने घर को दोबारा से रीअरेंज किया और बच्चों के साथ टाइम स्पेंड किया। इनका क्योंकि काम जो था स्टडीज़ का भी बहुत ज़्यादा पेंडिंग था और Pakistan में तो बच्चों ने स्टडी की नहीं क्योंकि टाइम ही नहीं लगता था। मैंने भी सोचा कि चलें जी वापस जाके करेंगे, अभी फैमिली को टाइम देते हैं। तो बहुत ज़्यादा माशाल्लाह हमने इंजॉय किया। तो आके बच्चों को जो है वो मैंने सारा पीछे से काम भी कवर करवाया और बच्चों को दोबारा से जो है ना रूटीन में लेके आई हूँ। तो ये सारी बात थी कि किस तरह से आप एडजस्ट करते हैं, आप अपने घर को टाइम दें, आप खुद अगर मजबूत होंगी तो आपके बच्चों को भी ये जो है ना वो इस तरह की कोई भी चीज़ फील नहीं होगी। फिर यहाँ पे ये है कि जैसे मेरे हस्बैंड रात को लेट आते हैं तो हम लोग रात में जो है वो कहीं बाहर घूमने वगैरह चले जाते हैं, तो बच्चों की भी थोड़ी सी आउटिंग हो जाती है, खुद भी जो है इंसान का दिमाग जो है वो फ्रेश हो जाता है। तो खैर जी ये सारा था सिलसिला। Pakistan से आके काफ़ी ज़्यादा उदासी रही वहाँ पे, एक्चुअली बहुत ज़्यादा मज़ा आया, इतना ज़्यादा प्यार मिला सबसे, बच्चों को, हम लोगों को।
तो वो चीज़ें जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंसान को याद आती हैं जब आप अकेले होते हैं, वापस आ जाते हैं। लेकिन क्या होता है कि आहिस्ता आहिस्ता आप अपनी रूटीन में सेट हो जाते हैं। अभी भी जाके जो है मेरी रूटीन जो है वो सेट हुई है, तो अब नॉर्मल जो है मुझे यहाँ पे आके अब फीलिंग आ रही है कि जैसे वापस हम अपने घर आ गए हैं, क्योंकि काम शाम रूटीन जो है मेरी सारी अभी प्रॉपर सेट हो गई है। अच्छा जी, अभी जो है मैंने बच्चों को जो है वो नहलाया है और ये मेरे प्यारे प्यारे से चूज़े बैठे हुए हैं। अच्छा, आजकल जो है रायान और आयान जो है ना दोनों ने यही करते हैं कि बस सेम ड्रेस पहनना है, क्योंकि आपको मैंने वैसे भी व्लॉग्स में भी बताती रहती हूँ कि रायान जो है वो बड़ा ज़्यादा तंग करता है कि जो सेम कलर है ना उसको मतलब डिज़ाइनिंग से फ़र्क नहीं पड़ता, कलर सेम होना चाहिए, तो सेम कलर उसको पहनाएं। तो वो बस अभी मैं आजकल यही कोशिश करती हूँ कि सेम जो कलर है ना वो दोनों को पहनाऊँ। वैसे भी ना ब्रदर्स जो है वो सेम सेम कलर्स में भी अच्छे ही लगते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि शर्ट का कलर मेरे पास मैच नहीं हो रहा होता, तो अब मैं ऐसी करती हूँ कि वो फिर मैं पहनाती नहीं हूँ अयान को, क्योंकि मुझे पता होता है कि रायान ने काफ़ी ज़्यादा तंग करना है। तो खैर जी, अभी बच्चे जो है उनको थोड़ी सी भूख लग रही थी, तो मैंने कहा जी उनको ज़रा स्नैक्स दे दूँ। अच्छा, आयान की जो क्लास है वो थोड़ी लेट होती है, अभी यहाँ की पहले होती है, आयान की इलेवन ओ क्लॉक तक होती है, तो तब तक जो है मैं उसको फ्रेश करवा के बिल्कुल रेडी करवा के तो बिठा देती हूँ। और अबीहा जो है वो माशाल्लाह से सुबह उठती हैं तो वो तभी अपने कपड़े वगैरह चेंज कर लेती हैं। और ख़ुद भी जो है मैं सुबह सारे जो है वो एक दफ़ा मेरी कोशिश यही होती है कि मैं काम ख़त्म कर लूँ, लेकिन आप लोगों को पता है ना माओ के काम जो है वो सारा दिन चलते रहते हैं, फिर भी ख़त्म नहीं होते। तो इसी तरह से मेरा भी हाल है, सुबह भी क्लीनिंग करनी पड़ती है और शाम को भी। अच्छा, तो अभी मैंने जो है कपड़े चेंज किए, उसके बाद ज़ोहर की नमाज़ का टाइम हो गया था, तो ज़ोहर की नमाज़ पढ़ के तो अभी इसके बाद जो है मैं बच्चों को लंच दूंगी और फिर मेरे हस्बैंड ने भी आना होता है, वो तकरीबन आते हैं टू ओ क्लॉक तक आते हैं, तो बस उनके लिए फिर मैंने लंच बनाना है। तो ये होती है हमारी जी सुबह की रूटीन और इस तरह से सारे काम जो हैं वो मेरे घर के चलते रहते हैं। अच्छा जी, तो आज की वीडियो अभी करती हूँ मैं यहाँ पे एंड। होपफुली आपको समझ आ गई होगी कि कितना ज़्यादा मुश्किल होता है यहाँ पे आके जब आप Pakistan से आते हैं, लेकिन ये क्या है कि इंसान जो है वो एडजस्ट करना चाहे तो वो कर लेता है और दोबारा से इस रूटीन में जो है वो आ जाता है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।